हेलो फ्रेंड्स, मैं रेनू धर आपको सॉफ्ट टॉयज़ बनाना सिखाती हूँ। आइए आप घर बैठ के ही अपने बच्चों के लिए सॉफ्ट टॉयज़ बना सकते हैं। इस सीरीज़ में सबसे पहले शुरू करते हैं एक डॉल्फिन बनाना। ये देखिए, इस तरह की डॉल्फिन आप घर बैठे हैं अपने बच्चों के लिए बना सकते हैं। इसके लिए जो मटेरियल आपको चाहिए उसमें है सबसे पहले ये कटिंग्स, जो आपको मेरे यूट्यूब पे नीचे पीडीएफ में दे रखा है, आप डाउनलोड कर लीजिए। उसमें ये कटिंग्स हैं, ये इसकी upper body, base body, fins और टेल। इसके अलावा आपको चाहिए कपड़ा, फेल्ट। ये आपको कहीं भी चाइनीज़ फेल्ट या इंडियन फेल्ट कहीं भी अवेलेबल इजीली हो जाएगा, आजकल मार्केट में मिल रहे हैं। आप कलर आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जो भी आपको कलर पसंद हो। इसके अलावा भरने के लिए फाइबर वूल, ये भी आपको किसी भी कॉटन शॉप से इजीली अवेलेबल हो जाएगा। सीज़र काटने के लिए, मार्किंग के लिए पेन या चॉक जो भी आपको मिलता है। सीने के लिए सुई धागा, अगर आप लोगों के पास मशीन है, मशीन चला सकते हैं तो आप मशीन से भी बना सकते हैं। और इसके अलावा एक सुई या सलाई या कुछ भी चीज़ ले लीजिए इसको कटिंग्स को सीधा करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं डॉल्फिन बनाना। सबसे पहले आपने क्या करना है, कपड़े पे मार्क करना है कटिंग से। तो कपड़े को आपने लेना है, इसका उल्टा साइड, ये सीधा वाला साइड है, ये इसका उल्टा वाला साइड है। आपने उल्टा साइड लेना है और इस तरह से रख के, जैसे ये इसकी बॉडी का पार्ट है, इसमें आप देख रहे हैं इसमें लिखा हुआ है upper body cut two pieces reverse. पहले एक पार्ट आप ऐसे रखेंगी और इसको मार्क करेंगी। दूसरा पार्ट रिवर्स का करना है तो रिवर्स में आप इसको इस तरह से रिवर्स करेंगी और साथ में ही रख के आप इसको मार्क कर लेंगी। आपने इस तरह से सारे पीसेस मार्क कर लेने हैं। देखिए अब ये मार्किंग्स आपके पास हो गई है। अब आपने इसको आ, सीजर से काटना है।
अब हम इन मार्किंग्स को कटिंग करेंगे। जहाँ से आपने निशान लगाए हैं, इस निशान पे हम इसके साइड साइड पे आपने इसको कटिंग करनी है। बिल्कुल इसके जो आपने निशान बनाए हैं इनके साइड साइड पे आप कट करते जाइए और इसी तरह से आपने सारे पीसेस काट लेने हैं। उसके बाद मैं आपको आगे बताऊंगी किस तरह से आपने ये स्टेप फॉलो करने हैं।
देखिए, जैसे कि अब हमने ये सारे पीसेस कट कर लिए हैं, ये बॉडीज़ के टू पीसेस हैं, ये इसका बेस का पीसेस, ये टेल के टू पीसेस और ये फिन्स के सिक्स पीसेस हैं, two plus two plus two. अब इसको आपने क्या करना है, जो आपकी बॉडी है, बॉडी के साथ में आपने इसका बेस जोड़ना है। इस बेस पे दोनों साइड्स पे आपको इस बॉडी को अटैच करना है। तो इसके लिए आप सुई धागा लें। अगर आपके पास मशीन है, आप मशीन यूज़ करती हैं, आप मशीन चला सकते हैं, तो आप ये स्टिचेस मशीन से भी कर सकते हैं, उससे बहुत जल्दी हो जाता है। आइए अब हम स्टिचिंग शुरू करें। जैसे कि मैंने आपसे पहले कहा, अगर आप लोगों के पास मशीन है तो आप मशीन से स्टिच कर सकती हैं। अगर आपके पास मशीन नहीं है तो सुई से किस तरह से स्टिच करते हैं वो आप देख लीजिए। आपने सबसे पहले धागे को गांठ मार लीजिए। एक जहाँ से आपको स्टिच करना है वहाँ पर आपने इसका गांठ मार के एक ले लिया। आपने थोड़ा सा राउंड करके लेना है और साथ में ही एक स्टिच मारनी है, इसके बीच में से आप निकालेंगी। एक बार फिर देख लीजिए, ये थोड़ा सा राउंड करके लाइए और यहाँ से स्टिच थोड़ा सा राउंड करके इसी तरह से आपने सारे पीसेस स्टिच कर लेने हैं। अब हम इसकी टेल जोड़ते हैं। टेल के भी हमने दो पीसेस काटे हैं, एक सिंपल रख के और एक रिवर्स रख के। जैसे कि ये सिंपल आपने रखा और इसके ऊपर ये इसका रिवर्स वाला पार्ट आ जाएगा इस तरह से। ये जो फ्रंट है ये आप जोड़ देंगी और आपका जो स्टिच वाला पार्ट है वो आप यहाँ से इस तरह से इसको यहाँ पर आपने सिर्फ ये वाले पार्ट को ओपन छोड़ना है, ये नीचे वाला पार्ट आपने ओपन छोड़ना है। बाकी ये जितना भी पार्ट है यहाँ से सिल के आपको ये पूरा इस तरह से पूरा सिलना है। चलिए अब हमको इसको स्टिच करते हैं। जैसे ये एक कॉर्नर है, इस बेस पार्ट में इस तरह से रखिए, ये एक पार्ट इसका कॉर्नर से आपको इसके कॉर्नर से लेकर ये जो इसका सेंटर का पार्ट आएगा वो आपने इस बॉडी के सेंटर पार्ट तक स्टिच करना है। स्टिच करने के लिए जैसे कि आप देख रहे हैं ये और ये मैंने दोनों उल्टे रखे हुए हैं, तो आप इसी तरह से उल्टा रखिए। उल्टा रखने के बाद में आप एक कॉर्नर को उठाइए, इस कॉर्नर से जोड़ते हुए इस तरह से आपने इसको स्टिच करना है।
ये उल्टा साइड, ये उल्टा साइड आपने ऐसे रखने हैं और जो इसके फ्रंट पोर्शन है वो दोनों आपने आपस में मिलाने हैं। तो इस कॉर्नर से आपने स्टिच करना शुरू करना है। स्टिच कैसे करना है, सुई धागा लेके पहले एक हम गांठ मारेंगे कोने पे, देख रही हैं आप। अब अब हमने आपको बताया कि आपने फिर स्टिच करनी है। यहाँ से हमने एक कॉर्नर से शुरू किया और ये सारा इस तरह से जोड़ते हुए और ये हमने यहाँ पर इसके सेंटर पार्ट में जोड़नी है। जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे सारे पीसेस स्टिच हो गए हैं। ये बॉडी का पीस भी हमने स्टिच कर लिया है, फिन्स हैं और टेल है। अब मैं आपको बताती हूँ कि टेल बॉडी के साथ में आपने कैसे अटैच करना है। ये बॉडी का पार्ट है, ये इसका अपर पार्ट है। अपर पार्ट का आप देख रही हैं कि यहाँ पर ये बेस है। बेस और अपर पार्ट के बीच में एक सेंटर सी लाइन आ रही है, ये आपने लेना है। और साथ में ये फिन, फिन का जो ये सेंटर वाला पार्ट है ये आपने इसके सेंटर से जोड़ना है, ये इस तरह से। तो ये आपने यहाँ से, ये जो सेंटर का पार्ट है यहाँ से आप शुरू करेंगी इसके सेंटर पार्ट से, यहाँ से आप इसको स्टिच करती हुई, स्टिच बिल्कुल वैसे ही जैसे मैंने आपको बताया, एक थोड़ा सा राउंड करके। इसी तरह से आपने ये यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा राउंड नीचे तक आपने स्टिच कर लेना है। इससे आपका टेल जो है बॉडी के साथ में अटैच हो जाएगी। चलिए फिन जोड़ते हैं। फिन्स के लिए सबसे पहले आप इनको सीधा कीजिए। जो भी आपके पास सुई है या कुछ है उसकी मदद से आप इसको सीधा कर लीजिए। सीधा करने के बाद में आपने फिन्स जो है इस शेप में आपने इसके फिन्स जोड़ने हैं। जैसे कि ये एक मैं आपको दिखा रही हूँ, ये अपर बॉडी का जो फिन है इसको आपने इसमें जोड़ना है। तो आपने क्या करना है, इस तरह से इसको नीचे की तरफ लेके इसके जो आपने कटिंग्स ओपन छोड़ी है यहाँ पर फिन के लिए, उसमें आप डालेंगी।
और यहाँ पर आप इसको बंद करके और यहाँ पर आप स्टिच कर लेंगे इसको। इसी तरह से बाकी फिन्स भी आप सीधे करके तो ये शेप लेके आपने इसके अंदर डालना है, जो आपने कटिंग छोड़ी है उसके अंदर आप इसको डालेंगी इस तरह से और यहाँ पर पकड़ के आप इसको स्टिच कर देंगी। अब आपकी सारी बॉडी स्टिच हो गई है डॉल्फिन की। देखिए जैसे मेरे पास ये एक और स्टिच की हुई पड़ी है, इसको मैंने मशीन से स्टिच किया है। आप इसको आप हाथ से भी स्टिच कर सकते हैं, मशीन से भी। इस तरह से ये यहाँ से जॉइंट करके हमने इसकी टेल जोड़ी थी और यहाँ पर हमने जैसे मैंने आपको बताया फिन्स जोड़ी है। उसके बाद में हमने क्या करना है, ये सारी बंद है तो इसके लिए हमें थोड़ी सी इसका जो बेस है, बेस में हमें इसको पकड़ के थोड़ा सा आपने कट मारना है जहाँ से आप इसको सीधा कर सकें। जैसे कि ये देखिए, ये कट मारा है मैंने बेस पे, फिश के बेस पे एक कट मारा है। अब आप इस कट की साइड से इसको आप सीधा कर लीजिए। देखिए अब आपकी ये डॉल्फिन सीधी हो गई है। अब आपने इसका सबसे पहले आईज जोड़नी है इधर। तो आईज जोड़ने के लिए आप क्या करेंगे, जैसे कि ये थोड़ा सा आप निशान देखिए, इसको आपने पकड़ के थोड़ा सा यहाँ पर आप सीजर से कट लगाएंगी, बहुत ही छोटा सा कट। और यहाँ पर आपने कट में इसकी आईज इस तरह से अंदर प्रेस करेंगी। ये देखिए ये आईज है, इसके बीच में इसको थोड़ा सा आप प्रेस करेंगी और इसको थोड़ा सा उल्टा करके ये जो वॉशर है आपकी, इस वॉशर को आप यहाँ से प्रेस करके बंद कर देगी। ये देखिए आपकी डॉल्फिन की आईज लग गई है। इसी तरह से आप दूसरी साइड से भी करेंगी, सेम इसी साइड से, यहाँ से भी आप इसी तरह से सेम पैटर्न फॉलो करेंगी। देखिए इसकी दोनों आईज भी लग चुकी हैं। अब आपका लास्ट रहता है इसको फिल करना। फिल करने के लिए जो आपने नीचे कट लगाया था वहाँ से आप इसको धीरे-धीरे थोड़ा-थोड़ा फाइबर वूल लेते जाइए और फिल करते जाइए।
इस तरह से आपने ये थोड़ी सी प्रेशर दे दे के जहाँ पर गैप ना रहे, और इस तरह से आपने ये सारी ही फिल करनी है। इसकी टेल में भी आप फिल करेंगे। सारी डॉल्फिन में हमने फिल कर दिया हुआ है। ये देखिए आपकी सारी डॉल्फिन टेल में भी फिल कर दिया, सारा फिल कर दिया। अब इसके बाद में लास्ट आपका रहता है ये जो पार्ट है इसको स्टिच करना। इसको मैं बताती हूँ कैसे स्टिच करना है। आपने एक गांठ मारा आपने इसमें, एक साइड से आप इसको लेंगे, एक साइड से आप इसको निकालेंगे सुई, और जो दूसरा साइड है आपका इसमें देखिए यहाँ से आप ऊपर से इस तरह की स्टिच लेंगे और फिर यहाँ से, यहाँ से साथ में इसको थोड़ा सा साथ साथ में खींचते जाइए। ये देखिए इस तरह से आपने ये सारी इसकी जो कट आपने मारा हुआ था, जहाँ से आपने फिलिंग की वहाँ से आपने इसको बंद कर देना है। ये देखिए आपकी सारी डॉल्फिन स्टिच हो गई और इस तरह से आपने इसका ये फिलिंग बंद कर देना है। और ये नीचे बेस में है, पता भी नहीं चलेगा कि नीचे से आपने स्टिच कर रखी है। देखिए फाइनली फ्रेंड्स आप लोगों की डॉल्फिन रेडी है।